आज आपके साथ हम आलू और बीन्स की सब्जी की रेसिपी शेयर कर रहे हैं, लेकिन ये तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है। इस तरीके से शायद ही आपने कभी बनाया होगा। तो बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो यहाँ पर हमने थोड़े से बीन्स लिए हैं। हमारे यूपी में इसको बोड़ा बोलते हैं, कई जगह इसको चौरा भी बोलते हैं। आपके यहाँ क्या बोलते हैं ज़रूर बताइएगा। और हाँ, गाँव में शायद इसको बरबटा बोलते हैं। और चार हमने मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, जिसका हमने छिलका हटा लिया है और इन दोनों सब्जियों को अच्छे से पानी से हमने साफ भी कर लिया है। तो अब आलूओं को हम कट कर लेते हैं। तो इसके जो टुकड़े हैं ना, वो हम बहुत ज़्यादा बड़े नहीं रखेंगे, मीडियम साइज़ ही आलूओं को हम कट कर रहे हैं। आप छोटे बड़े जैसे ही आपको पसंद हो कट कर सकते हैं। तो आलू हमारे कट चुके हैं। अब ये जो बीन्स है ना, इसे भी कट कर लेते हैं और इसके जो टुकड़े हैं इसे भी ना बहुत ज़्यादा हम छोटे या बड़े नहीं रखेंगे, मीडियम ही कट करेंगे। तो बोड़े को पहले आप अच्छे से साफ़ कीजिएगा, फिर कट कीजिएगा। तो ये लीजिए, आलू और बीन्स हमारे काफ़ी अच्छे से कट चुके हैं। अब इसका जो मसाला है ना, वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमने थोड़े से लहसुन, हरी मिर्ची और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। इसे मिक्सी के जार में डालकर पीस लेंगे और इसमें ना पानी हमने नहीं डालना है, बिना पानी डाले ही आप इसे पीसिएगा। तो ये देखिए, इस तरीके का इसका टेक्सचर आ चुका है। अब हम एक पैन लेंगे, यानी कि कढ़ाई, उसमें डालेंगे सरसों का तेल दो बड़े चम्मच। तेल जैसे ही गर्म होगा इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा। आप इसमें मेथी दाने का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक छोटी चम्मच डालेंगे इसमें राई। राई आप नहीं डालना चाहते हैं तो स्किप कर सकते हैं। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से फ्राई होने देते हैं। फिर ये जो लहसुन, हरी मिर्ची, अदरक वाला जो पेस्ट है ना, ये डाल देते हैं। और जार में थोड़ा सा मसाला लगा हुआ था तो उसमें दो से तीन चम्मच हम पानी डालकर इसमें हम मिला देते हैं। तो पहले थोड़ा इसे हम फ्राई कर लेंगे, फिर इसमें डालेंगे जो जार में लगा हुआ था ना, ये देखिए थोड़ा सा पानी डालकर इसमें मिला देते हैं, क्योंकि जार में काफ़ी सारा लगा हुआ था ताकि वो वेस्ट ना हो। और अब इसे ना एक से दो मिनट के लिए थोड़ा सा हम पका लेते हैं ताकि अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची का जो टेस्ट है वो कच्चापन इसमें ना दिखे। और अच्छे से थोड़ा सा इसको पकाना है, केवल आधे से एक मिनट के लिए, ज़्यादा देर नहीं। और अब इसमें डाल देने हैं कटे हुए आलू और बीन्स को और इसे ना हाई फ्लेम पर हम दो मिनट के लिए इसको अच्छे से फ्राई करेंगे, मतलब कि भूनेंगे। इससे क्या होता है, जो ये बीन्स है ना थोड़े से क्रिस्पी हो जाते हैं तो बहुत ही बढ़िया इसका टेस्ट आता है, आलूओं का भी और ये बीन्स का भी। तो इसे ना आप हाई फ्लेम पर दो मिनट के लिए अच्छे से इस तरीके से भूनिएगा तो बहुत ही अच्छी सी खुशबू भी आने लगती है और इसका जो टेस्ट है ना वो भी बहुत ही बढ़िया लगता है। तो दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर इसको अच्छे से हमने भून लिया है और अब ये देखिए काफ़ी अच्छा सा कलर भी आ चुका है और बहुत ही अच्छे से खुशबू भी आ रही है लहसुन, हरी मिर्ची, अदरक की। तो अब इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर हमने बहुत ही कम क्वांटिटी में डाला है, आप देख ही सकते हैं।
एक चम्मच डालेंगे इसमें धनिया पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे इसमें नमक और फिर इसे हम कर देते हैं मिक्स। इसे ना, इस सब्ज़ी को ना आप थोड़ा धीमी आंच पर ही पकाइएगा क्योंकि इसमें हम पानी नहीं डालने वाले हैं, इसे हम सूखा ही बना रहे हैं। तो इसे ना आप सिंपल दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं या टिफ़िन में भी कैरी कर सकते हैं। सफ़र में भी जा रहे हैं ना तो भी आप इस सब्ज़ी को कैरी कर सकते हैं। अब इसे ढककर पकाते हैं चार से पाँच मिनट के लिए और बीच बीच में ना आप इसको चेक ज़रूर करते रहें ताकि ये चिपके नहीं। और ये देखिए, अब इसको वापस से एक बार हमने चेक कर लेना है और आलूओं को भी चेक कर लेते हैं कि वो कच्चे हैं या फिर पक गए हैं। ये देखिए, तो आलू हमारे काफ़ी अच्छे से कुक हो चुके हैं। टोटल पाँच मिनट लगा है इस सब्जी को हमने धीमी आंच पर पकाया है। तो बीन्स भी काफ़ी, बीन्स तो आप जानते हैं कितनी जल्दी से सॉफ्ट हो ही जाते हैं ना। तो आलू कुक हो चुके हैं, बीन्स भी एकदम अच्छे से पक चुके हैं। तो ऑलमोस्ट ये सब्जी अच्छे से बन चुकी है। तो अब इसमें कटी हुई धनिया की पत्ती ऐड कर देते हैं और इसे मिक्स करेंगे। और इस सब्जी को आप टिफ़िन में या फिर ब्रेकफास्ट में पराठे वगैरह बना रहे हैं ना, तो उसके साथ ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो एक बार ट्राई करना तो बनता ही है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। मसाले भी आपने देखे क्या ही हमने डाले हैं। तो उम्मीद करते हैं कि बहुत ही सिंपल और टेस्टी सी रेसिपी है, आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हम मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।